की मौत पर अब बवाल मचता दिखाई दे रहा है। ऐसा क्यों? आइए आपको बताते हैं। रोहित सरदाना की मौत 30 अप्रैल दोपहर लगभग 12 बजे हुई। तभी से लोग लगातार उनकी मौत पर सवाल उठा रहे हैं। लेकिन जब से एडवोकेट प्रशांत पटेल उमराव ने रोहित सरदाना और डॉक्टर के बीच हुई चैट को ट्वीट किया, तब से उनकी मौत पर संदेह और भी बढ़ गया है। दूसरा, हज़ारों आम लोग और उनकी मौत में एक सबसे बड़ी समानता जो दिखाई पड़ रही है, वो है अचानक मौत। भारत में कोविड से हज़ारों मौत ऐसी हो रही है जिसमें उनके परिजनों का कहना है कि उनका मरीज़ बिल्कुल सही था और अचानक उसकी मौत हो गई, जिसकी वजह से लोग हॉस्पिटल को शक की नज़रों से देख रहे हैं। रोहित सरदाना का केस भी कुछ ऐसा ही है। उनके परिवार वालों का कहना था कि 29 अप्रैल रात साढ़े दस बजे तक रोहित एकदम ठीक थे और उन्हें उम्मीद थी कि वो दो दिन में ठीक होकर स्टूडियो चले जाएँगे, लेकिन अफसोस ऐसा नहीं हो पाया। आइए दोस्तों, अब आपको एडवोकेट प्रशांत पटेल के उस ट्वीट को दिखाते हैं जिसने रोहित की मौत पर संदेह ज़ाहिर किया। उन्होंने अपने ट्वीट में रोहित और डॉक्टर के बीच हुई चैट का स्क्रीनशॉट दिखाया और लिखा, रोहित सरदाना को बिना मॉनिटरिंग के स्टेरॉइड देने के बाद जब उनका ब्लड प्रेशर बढ़ा तो उन्होंने मेट्रो अस्पताल के डॉक्टर पुरुषोत्तम लाल को चार बजकर पंद्रह मिनट और चार बजकर तीस मिनट पर मैसेज किया, पर कोई रिप्लाई नहीं आया। उनकी पत्नी परमिला दीक्षित ने लाल को कई बार फोन किया पर फोन नहीं उठाया। दोस्तों, चैट का स्क्रीनशॉट आपके सामने है जिसमें रोहित अपनी बिगड़ती तबीयत के बारे में डॉक्टर से लगातार बता रहे हैं, लेकिन उधर से कोई रिप्लाई नहीं मिल रहा है। प्रशांत पटेल ने इसके बाद एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा, मेट्रो अस्पताल नोएडा में रोहित सरदाना की मृत्यु सामान्य नहीं बल्कि हत्या प्रतीत हो रही है। अस्पताल का रिकॉर्ड पहले ही खराब रहा है। आज दिन में सबूत सामने रखूँगा। देश के अधिकांश प्राइवेट अस्पतालों में जो कोविड मरीज जा रहे हैं, लाश वापस आती है, कोई जवाबदेही नहीं, केवल लूट है। प्रशांत पटेल के ट्वीट पर डॉक्टर कुमावत नाम के एक ट्विटर यूजर ने लिखा, स्टीरोइड से जान नहीं जाती सर। स्टेरॉइड ड्रग्स का प्रयोग मरीज की जान बचाने के लिए किया जाता है। बार बार बता रहा हूं, अगर स्टेरॉइड से जान चली भी जाए तो आप डॉक्टर अस्पताल का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। लीड दे रहा हूं सर आपको, अटेंडिंग डॉक्टर का पता कीजिए बस। तो दोस्तों, इन ट्वीट से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ चूक हो गई हो, और अगर कहीं चूक हुई है तो उस पर सख्त एक्शन लिया जाना चाहिए ताकि किसी और नागरिक की जान ना जाने पाए। नमस्कार।